हालो और वेलकम दोस्तों रिफार्मेंट इंजिनेरिंग आज का वीडियो वाखे बड़ा कमाल गाउने वाला दोस्तों आज की इस वीडियो में एक नया बैतरीन क्वेश्चिन टाइप रिलेटेड टु टाइम वर्क टॉपिक में आपके लेके आगे हो कुछ ऐसा है कि एक पीस ओफ वर्क है उसे कंप्लीट करने के लिए एक को साथ दिन लग रहे है और यह आगे का फंडा क्या है यह कुछ नया है यह आगे का फंडा क्या है 7 days of 9 hours each मतलब क्या इसका simple मतलब क्या है कि ए जो है हर दिन 9 गंटे काम कर रहा है हर दिन 9 गंटे काम कर रहा है और ऐसे अगर वो 9 9 9 9 9 गंटे काम करता है तो ऐसे total 7 दिनों में वो उस वर्क को complete कर रहा है I hope you are understanding the point समझ माया ना मतलब वो दिन का 9 गंटे काम कर रहा है और ऐसे कितने दिन लग रहे है उसको उस काम को खतम करने के लिए 7 दिन लग रहे है I hope you are understanding the point तो यह एक नया element है जो questions में आपको introduce किया जा सकता है confused करने के लिए लेकिन ज़्यादा confused होना नहीं है ठीक है B क्या करता है उसी काम को 6 दिन में complete कर रहा है और उन 6 दिनों में मतलब जो भी दिन है उसमें एक दिन में जो है वो कितना 7 गंटा काम कर रहा है उसके उपर ठीक है So 7 days of 9 hours each 6 days of 7 hours each ऐसा question में terms आपको देखने को मिल जाएंगे तो कैसे solve करना है वो मैं अभी यहाँ पर आपको बता रहा हूँ और आंतिम में जो question आखिर में जो question पूछा गया वो बड़ा सा tricky सा question है यह fact given है अब इसके बाद वो question क्या पूछते है कि अगर यह A और B दोनों एक साथ काम करे तो उने कितने दिन लगेंगे तो उने वो काम complete करने में कितने दिन लगेंगे on one condition that they have to work 42 by 5 hours a day यह है tricky question कि मतलब थोड़ा सा दिमाग को उल्जा देता है कि आखिर करे क्या अब यह दोनों मिलके काम करेंगे इतना को समझ में आता है लेकिन उने कितना काम कितना time लगेंगे कितने दिन लगेंगे उस काम को complete करने में वो भी इस हिसाप से इस condition के हिसाप से आपने को find out करना है तो let let's find it out बड़ा simple सा funda है जाद है कुछ मुश्किल नहीं है यहाँ पर हम in terms of hours बात करेंगे ठीक है यानि क्या see a को जो है total time कितना लगने वाला है in terms of hours to complete that particular work तो साथ दिन है तो 7 into 9 hours मतलब हर दिन वो 9 गंटे काम करने वाला है तो therefore साथ दिनों के end में अगर निकल के आता है 63 hours जो है वो काम करेगा यानि 63 hours में उस काम को निप्टा देगा similarly B भी है B को कितना 6 into 7 I hope you are understanding the point तो 6 7s are 42 hours जो है 42 hours में जो है वो उस काम को respectively निप्टा देगा B की बात यहां पे चल रही है तो उस हिसाब से 1 day 1 day of A 1 day of A में कितना काम होगा that will be 1 by 63 और B के लिए क्या होगा 1 by 42 okay not one day it should be one hours because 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 we are talking in terms of here hours यहां जो आकड़े हमने consider किये वो 4 hours तो यहां पे hour आएगा तो एक घंटे में A जो है इतना part और B जो है इतना part of work जो है वो complete कर पा रहे हैं let's consider कि one hour में आगर A plus B दोनों काम करे तो वो दोनों कितना कर पा रहे है ठीक है so it's simple as 1 by 63 plus 1 by 42 and the result that you get is 5 by 126 okay तो यहां पे सिर्फ हमने एक गंटे की बात की है okay एक गंटे में इतना part of work will be done लेकिन अगर मैं interested हूँ यहां पे पूरा work कितना time में वो complete कर रहे हैं कितने उन्हें एक तरीके से जो है गंटे लग रहे हैं पूरा work complete करने में तो that is a very simple funda see one hour में कितना हो रहा है 5 by 126 का इतना part of तो कितने hours लगेंगे पूरा complete होने में तो इसका जो answer वो क्या होता इसी का reciprocal simple इसी का reciprocal वो हमने कई बार देखा है so that is nothing but 126 by 5 hours जो है इतने लगने वाले है ए और बी अगर दोनों साथ में मिलके काम करते हैं और उस काम को finish करेंगे वो इतने hours में ठीक है कि 42 by 5 hours काम करना है और अपने को यह पता है we know that A और B अगर दोनों साथ में काम करते हैं तो इतने घंटे में वो अपने काम को निपता देंगे खतम कर देंगे now we have to find simply as per this condition how many number of days they are going to work तो उस हिसाब से यहाँ पे x days हमें find करना है और x days में वो कितना घंटे ले रहे काम complete करने को 126 by 5 hours I hope you are getting this simple point ओके एक दिन क्या दिए एक दिन में इतने घंटे काम करना है calculation के निकल किया है कि a और भी इतने घंटे में काम खतम कर रहे है as per this condition अपना x निकालना है अपने को कि कितने दिन लगने वाले that was the basic question ठीक है तो x क्या होगा just cross multiply अगर आप cross multiply करोगे तो आपको क्या मिलेगा 126 by 5 is equal to x 42 by 5 ओके यहां पर अगर लेके जाता हूं 126 by 5 into 5 by 42 that is equal to x 55 get cancelled that is x is equal to nickel के आता है 3 days समझ में आगी बात इस तरीके से जो है वो calculation करना अगर कुछ चीज़े समझ में नहीं आई होंगी तो थोड़ा rewind चले जाओ वापस से देख लो पूरा समझ में आ जाएगा कि as per this condition as per this condition हमें अपना answer जो है find out करना था कि आखिर कितने दिन लगेंगे ए और बी को उस काम को complete करने के लिए तो इसलिए हमने सबसे पहले क्या किया कि भाई in terms of hours हम लोग पहले देख लेते समझ लेते हैं कि कि कितना time लगने वाला ए और बी अगर दोनों काम करें तो और उसे complete करने में इ सिब जाज और इस वीडियो को शेयर किई अपने सार दोस्तों के साथ thanks a lot दोस्तों for watching this video